हेलो डियर, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस ट्यूटोरियल में। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हमारा हेडिंग voice है और हम अभी जो है इस चैनल पे voice चैप्टर पढ़ रहे हैं, जिसमें कि हमने जो है टोटल अभी तक दो वीडियो के माध्यम से दस रूल कंप्लीट कर लिया है। यानी एक वीडियो में हम पांच रूल पढ़ते हैं, तो दो वीडियो आपका जो है आ चुका है। आप अगर उसे नहीं देखे होंगे तो पहले आप उन्हें देख लेंगे, ठीक है ना। इसके डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा उसका, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग ग्यारह से स्टार्ट करेंगे, यानी इलेवन नंबर रूल से स्टार्ट करेंगे active to passive चेंज करना, ठीक है। देखते हैं ये जो passive हम लोग सीख रहे हैं ये कुछ स्पेशल है, जैसा कि आपको हेडिंग दिख रहा होगा यहाँ पे, some special rules for passive voice, यानी कुछ ये ये स्पेशल रूल है। यानी जो हम लोग Tense पर passive चेंज करना सीखते हैं ना बारह Tense पर, तो ये उनसे थोड़ा सा अलग है। ये स्पेशल रूल है जिससे कि क्वेश्चन इंटर के एक सेकेंड ईयर का जो एग्जाम होता है ट्वेल्थ वाला, बिहार बोर्ड जो लेता है या सीबीएसई लेता है, उसमें भी क्वेश्चन आता है और साथ ही साथ कंपटीशन में भी इससे क्वेश्चन आता है, ठीक है ना। तो देखते हैं आज का हमारा रूल जो है इलेवन नंबर में क्या है। सबसे पहले हमारा एक्टिव में अगर कोई Sentence इस फॉर्म में रहता है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट और फिर इन्फिनेटिव रहता है। इन्फिनेटिव के पास देख रहे होंगे आप कि यहाँ पे ब्रैकेट में विदाउट टू लिखा हुआ है। विदाउट टू का मतलब क्या होता है मैं अभी समझा देता हूँ। देखिए इन्फिनेटिव जो होता है ना, मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि टू प्लस we one को हम लोग इन्फिनेटिव बोलते हैं, ठीक है। यानी जब भी किसी वर्ब के पहले, इसको शॉर्ट में मैं लिख देता हूँ, जब भी किसी मेन वर्ब के पहले टू लग जाता है तो वो इन्फिनेटिव हो जाता है और वो वर्ब हमेशा अपने बेसिक फॉर्म में यानी कि we one में चला आता है, ठीक है। इसको इन्फिनेटिव कहते हैं, यानी टू लगा रहता है। कई बार क्या होता है कि विदाउट टू यानी बिना टू लगे हुए भी वो Sentence इन्फिनेटिव होता है, ठीक है। यानी देखिए दोनों इन्फिनेटिव है, टू लगा है फिर तो इन्फिनेटिव है और टू नहीं लगा है इसके पहले फिर भी यह इन्फिनेटिव है। ऐसा भी होता है क्योंकि कुछ ऐसे वर्ब होते हैं ना जो अपने साथ टू नहीं लेते हैं, ठीक है। तो अब जब कुछ ऐसे वर्ब आ गए जो अपने साथ टू नहीं लेंगे तो उनके साथ ज़बरदस्ती टू तो हम लगाएंगे नहीं, लेकिन फिर भी वो इन्फिनेटिव होते हैं। और वो वर्ब कौन कौन से होते हैं मैं कुछ लिख देता हूँ। जैसे देखिए मेक है, लेट है, सी है, हियर भी है और लीव है, ठीक है। ये make, let, see, hear, leave, ये जो पांचों वर्ब दिख रहे हैं ना, ये ऐसे वर्ब है ना जो विदाउट टू यूज होते हैं, यानी इनके बाद जब कोई दूसरा वर्ब आएगा तो हम लोग टू नहीं लगाएंगे। जनरली हम लोग क्या करते हैं, जब दो दो को वर्ब आता है तो जैसे हम लोग कहते हैं ना कि मैं जाना चाहता हूँ तो I want go, तो गो तो बोलते नहीं है, टू गो कहते हैं हम लोग, I want to go. ये भी मेन वर्ब है, ये भी मेन वर्ब है, तो जब दो गो मेन वर्ब आता है तो दूसरे मेन वर्ब के पहले हम लोग क्या करते हैं, टू लगा लेते हैं, यही ना काम करते हैं। लेकिन कुछ ऐसा भी वर्ब है जैसे ये सब कि इसके बाद अगर कोई दूसरा वर्ब आएगा तो नहीं लगेगा। जैसे देखिए आई सा, हिम, मैंने उसे देखा। और टू गो नहीं, सिर्फ गो होगा, आई सा हिम गो, यानी मैंने उसे जाते हुए देखा। क्योंकि यहाँ पे सी आ गया है ये वाला वर्ब, इसलिए दूसरे वर्ब के पहले यहाँ पे टू नहीं लगेगा, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं इन्फिनिटिव विदाउट टू, ठीक है, ध्यान रखेंगे इन्फिनिटिव विदाउट टू। तो जब ऐसा सेंटेंस आएगा तो हम लोग passive में कैसे चेंज करेंगे, देखिए उसके लिए मैंने यहाँ पे रूल लिखा हुआ है। passive में चेंज करने के लिए बस हमें करना क्या है कि ऑब्जेक्ट को यहाँ पे लाना है, वॉज वर्ब कर देना है, फिर ये जो वर्ब है या ये वाला वर्ब, सॉरी ये वाला वर्ब यहाँ पे वर्ब थर्ड के रूप में हो जाएगा, और ये इन्फिनेटिव जो है इसको हम लोग टू प्लस we one कर लेंगे, ठीक है ना। अब passive में बदलते समय ये टू प्लस we one हो जाएगा। वैसे जनरली स्टार्टिंग में तो नहीं लगा, लेकिन अब टू प्लस we one हो जाएगा क्योंकि passive में चेंज हो रहा है। एक्टिव में नहीं लगेगा लेकिन passive में लगेगा, और बाई प्लस सब्जेक्ट हो जाएगा, यानी ये वाला सब्जेक्ट उस साइड चला जाएगा। अब मैं एग्जाम्पल लिखता हूँ, आई सा, वही वाला जो मैंने अभी लिखा हुआ था, आई सा हिम गो, मैंने उसे जाते हुए देखा। तो अब यहाँ से बनाएंगे हम लोग, ये ऑब्जेक्ट है ना, देखिए अब ये कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पे मैंने जो अब ये वर्ब लिखा हुआ है तो क्या ये वर्ब हमेशा वॉज वर ही रहेगा। ये डिपेंड करता है कि ये वाला वर्ब किस फॉर्म में रहता है। जैसे कि ये वाला वर्ब पास्ट फॉर्म में है, ज़्यादातर पास्ट फॉर्म में रहता है, इसलिए मैंने वॉज वर लिख दिया है। अब मान लीजिए कि ये पास्ट फॉर्म में ना होकर के किसी दूसरे Tense में आ जाए, शैल will आ जाए, तो फिर यहाँ पे हम लोग शैल will कर लेंगे, यानी अकॉर्डिंग टू Tense यूज करना है, ये नहीं कि हमेशा वॉज वर ही होगा। अब यहाँ पे मान लीजिए कि आई सी हिम होता तो वॉज वर लिख देंगे, ये थोड़े ना कोई बात होगा। अब मान लीजिए कि ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे ये सी होता तो एम is are ना लगता है, ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे ये ही बन जाएगा, ही के साथ पास्ट में क्या लगता है, वॉज लगता है, he was seen, उसके बाद टू हो जाएगा ना, और इस वर्ब को हम लोग इन्फिनेटिव कर लेंगे, he was seen to go, और उसके बाद बाई, अब ये वाला उस साइड हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग सेंटेंस को बना लेंगे। अब दूसरा एक सेंटेंस है, I found him, I found him swim, मैंने उसे तैरते हुए देखा, यही ना है, आई पाया, फाउंड मीन्स पाया हो जाता है। अब इसको हम passive में चेंज करेंगे तो ये हिम शब्द जो है यहाँ पे सब्जेक्ट बनेगा, he was found, he was found to swim by, अब ये मी हो जाएगा ना, बाई मी कर लेंगे, ठीक है। एक और एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ, they made me laugh, they made me laugh, इसको हम लोग बनाएंगे तो ये हो जाएगा आई, आई के साथ वॉज लगता है, I was made to laugh, ठीक है, बाई देम। अच्छा एक चीज़ है कि यहाँ बाई देम लिख भी सकते हैं या नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है, दोनों तरह से हमारा बन जाएगा। यानी ये कुछ ऐसे सेंटेंस थे जो इन्फिनेटिव वाला था लेकिन विदाउट इन्फिनेटिव, तो उसको हम इस नियम पर बनाएंगे। ये हमारा जो है इलेवन नंबर रूल है, इसे आप जो है, अ, स्क्रीनशॉट ले लें और इसके बाद इसको नोटबुक में लिख लीजिएगा, ठीक है।
चलिए अब हम लोग ट्वेल्व नंबर रूल देखते हैं कि ट्वेल्व नंबर में क्या आ रहा है। ये हमारे सामने है रूल नंबर ट्वेल्व। देखिए रूल नंबर ट्वेल्व में क्या है समझ लेते हैं इसको पहले। सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, उसके बाद कॉम्प्लीमेंट है। कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट पूरक को बोलते हैं। जैसे नहीं हम लोग किसी को कॉम्प्लीमेंट देते हैं, कुछ हम लोग उसको आ, कुछ उपाधि दे देते हैं तो उसको हम लोग कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। जब ऐसा सेंटेंस आएगा तो हम लोग क्या करेंगे, ये ऑब्जेक्ट जो है इस साइड आएगा। passive में तो यही ना होता है, ऑब्जेक्ट इधर आता है और सब्जेक्ट उस साइड जाता है। तो ऑब्जेक्ट इधर आ गया, वोज वर वर्ब के रूप में हो जाएगा। अब ये वोज वर यहाँ भी मैंने लिख दिया। देखिए जनरली ये सब सेंटेंस पास्ट में आते हैं, इसलिए मैंने वोज वर लिखा हुआ है। अगर मान लीजिए कि किसी दूसरे Tense में आ जाएगा तो उसके अनुसार वर्ब यहाँ पे चेंज हो सकता है, इस बात को ध्यान रखना है। अब ये वाला वर्ब क्या हो जाएगा, वर्ब थर्ड के रूप में हो जाएगा। जो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट रहेगा उस कॉम्प्लीमेंट को सीधे हम लोग लिख देंगे, ठीक है ना। यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट लिख देंगे। अब बाई प्लस जो सब्जेक्ट वहाँ पे कर रहे थे अब यहाँ पे नहीं करेंगे, यानी कॉम्प्लीमेंट वाला में अगर हम बाई प्लस सब्जेक्ट नहीं भी करें तो हमारा काम चल जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं कि यहाँ पे एग्जाम्पल कैसा आता है। मान लीजिए एक सेंटेंस आ जाए, we made him chairman, we made him chairman. तो देखिए हम लोगों ने बनाया उनको चेयरमैन। तो अब यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, he was, verb three हो जाएगा ना, he was made, और उसके बाद क्या आ जाएगा जी, चेयरमैन। ये वाला कॉम्प्लीमेंट सीधे कर देंगे, he was made chairman, ये वाला सीधे डाउन हो गया। अब यहाँ पे बाई अस नहीं करेंगे, अच्छा करेंगे भी तो गलती नहीं होगा, लेकिन जब नहीं करने से काम हो जा रहा है तो फिर क्या करना है, ठीक है। अब देखते हैं अगला example, they elected Mahesh captain, they elected Mahesh captain. अब यहाँ पे हम लोग महेश से स्टार्ट कर लेंगे, महेश वॉज इलेक्टेड कर लेंगे, महेश वॉज इलेक्टेड, और उसके बाद यहाँ पे क्या कर लेंगे जी, कैप्टन कर लेंगे, ठीक है। यानी ये कॉम्प्लीमेंट वाला है, यहाँ पे हम लोग को बाई देम करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ऐसे ही बना लेंगे। अब एक और सेंटेंस हम लोग बना लेते हैं, I found him guilty of murder, I found him guilty of murder. ये है, यहाँ से ऑब्जेक्ट है, यहाँ से ले लेंगे, he was found, उसके बाद क्या करेंगे जी, ये जो है उसको हम लोग नीचे डाउन कर देंगे, यानी गिल्टी ऑफ मर्डर, ठीक है। सुनते भी रहना है, यहाँ पे दिखेगा he was found guilty of murder. By me यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है, यानी जब हमारा बिना बाई का यूज हो सकता है तो फिर हमें बाई लगाने की कोई जरूरत भी नहीं है, ठीक है ना। तो ये हमारा ट्वेल्व नंबर है। अब इसके बाद हम थर्टीन देखेंगे। यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले करके इसको जो है नोटबुक में लिखते रहना है। अब देखते हैं कि थर्टीन नियम में हमारा क्या आता है।
देखते हैं थर्टीन नंबर नियम। हमारा थर्टीन नंबर नियम में एक्टिव में क्या रहेगा कि सब्जेक्ट, वर्ब, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में रहेगा। अब यहाँ पे एक चीज़ समझना है हम लोग को कि ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या होता है, ठीक है ना। ध्यान से पढ़ते रहना, एकदम इंटरेस्टिंग ये चैप्टर चल रहा है, ठीक है ना। और घर में रहना है सुरक्षित, एकदम बढ़िया से पढ़ते रहना है, क्योंकि कोरोना का टाइम चल रहा है, बाहर निकलने पर आदमी लुढ़क जा रहा है, देख रहे हो ना, इतना जल्दी जल्दी आदमी घुलाटी मार रहा है कि पूछो मत, तुरंत फीवर हो रहा है, तुरंत घुलाटी मार दे रहा है आदमी। तो ऐसे में बहुत बच के रहना है, घर से पढ़ते रहना है आराम से। मैं हूँ हेल्प करने के लिए, कोई भी दिक्कत है आराम से कमेंट करना है, कॉल करना है, बेहिचक जो है किसी भी क्वेश्चन को पूछ करके अपना क्लियर कर लेना है, आराम से पढ़ते रहो। अब देखो क्या है कि पहले समझ लेते हैं इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को। ऑब्जेक्ट जो होता है ना वो दो तरह का होता है, मैं यहाँ पे समझा देता हूँ। ऑब्जेक्ट भी दो तरह का होता है, एक होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है, एक मैं बता देता हूँ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इसको हम लोग डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कहेंगे। दूसरा होता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, अब इसको मैं शॉर्ट में कर दिया इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। अब ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्या होता है तो ये जान लेते हैं हम लोग कि इसको हम लोग बोलते हैं नॉन लिविंग, यानी नॉन लिविंग मतलब मुर्दा वाला, ठीक है ना। नॉन लिविंग जब कोई वस्तु रहेगा यानी मुर्दा रहेगा, ठीक है ना, तो उसको हम लोग बोलेंगे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। आ इसमें लिविंग वाला सब आ जाता है, यानी जिंदा वाला सब आ जाता है, ठीक है ना। जिंदा वाला हो सकता है कि ये हर सही दीर्घाई में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, तो लिविंग वाला जो चीज़ आता है वो इनडायरेक्ट होता है। इनडायरेक्ट का मतलब जो जिंदा वाला है, जैसे कि दुनिया में जितनी भी सामान है ये सब वस्तु क्या है, ये सब का सब ऑब्जेक्ट है। मान लो पेन, बुक, ये सब धोती, कुर्ता, टमाटर, आलू, प्याज, ये सब क्या है जी, सब ऑब्जेक्ट है। वो सब किस में आ जाएगा, डायरेक्ट में आ जाएगा। और इनडायरेक्ट वाला में कौन आ जाएगा, जैसे कि हम लोग हैं तो हम लोग भी सब्जेक्ट भी होते हैं और ऑब्जेक्ट भी होते हैं। जैसे आई का क्या हो जाता है, मी हो जाता है, यू का you, दे का देम, शी का हर और ही का हिम, ये सब क्या हो जाता है, हिम, देम, you, अस, ये सब ऑब्जेक्ट है। और कैसा ऑब्जेक्ट है, इनडायरेक्ट वाला है, समझ गए। तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में जिंदा वाला आएगा और डायरेक्ट में सब मुर्दा वाला आएगा। तो ये दो तरह का ऑब्जेक्ट है, मैंने वही लिखा हुआ है, सब्जेक्ट, वर्ब, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट, यानी दोनों ऑब्जेक्ट वहाँ आ जाएगा। तो दोनों ऑब्जेक्ट आता है तो हम लोग जानते हो ना किसको पहले लिखेंगे, अपने से बताओ सब लोग कि किसको लिखा जाएगा। अगर दोनों आ जाए, मान लो हमारे घर दोनों मेहमान बन के आ गया, इनडायरेक्ट भी आ गया, डायरेक्ट भी आ गया, तो हम लोग पहले किसको जो है ज़्यादा खातिरदारी करेंगे। चाहे मान लो दो कुर्सी है, ये दोनों लोग आ गया, तो दोनों लोगों में से एक ही कुर्सी है, एक ही कुर्सी है और दोनों लोग आ गया, तो हम लोग किसको बैठाएंगे? ऑफकोर्स हम लोग इनडायरेक्ट को बैठाएंगे, क्योंकि ये जिंदा है, इसको पता चल जाएगा कि भाई हमारा सेवा पानी जो है बढ़िया से नहीं किया है। और वो डायरेक्टवा वाला जो है उसको क्या पता चलेगा, वो तो मुर्दा है, सेवा पानी किया कि नहीं किया, वो कहाँ बैठाया नहीं ना पता चलेगा जी। तो हम लोग इनडायरेक्ट को पहले लिखते हैं, ये नियम होता है, ठीक है ना। तो इनडायरेक्ट को हम लोग पहले लिखेंगे। यहाँ ऊपर सेंटेंस में भी मैंने पहले ही लिखा हुआ है और हम लोग भी पहले ही लिखेंगे। और जब passive चेंज करेंगे तो हम लोग passive चेंज करते वक्त भी इसी को प्राथमिकता देंगे और यहीं से चेंज करेंगे। मैं यहाँ पे passive वाला रूल नहीं लिखा हूँ, वो मैं समझा दूंगा एग्जाम्पल दे करके, ठीक है। तो एग्जाम्पल दे करके मैं समझा दे रहा हूँ।
अभी एक सेंटेंस में यहाँ पे लिख रहा हूँ, I gave him a book. देख लो ये सेंटेंस है एक, I gave him a book, मैंने उसे एक किताब दिया। इस सेंटेंस को मैंने ऐसे बनाया हुआ है। अब इसी सेंटेंस को हम लोग चाहते ना, ये सेंटेंस को अभी थोड़ा सा एक्टिव passive से हट करके कुछ दूसरे मतलब पॉइंट पर बात कर लेते हैं। जैसे मान लो कि एक नॉर्मल सेंटेंस ही हम लोग बना रहे हैं कि मैंने उसे एक किताब दिया। फिर से दोबारा मैं लिख रहा हूँ, I gave him a book, मैंने उसे एक किताब दिया। तो देखो हिम भी आया था, उसे किताब भी आया था, दोनों ऑब्जेक्ट आया था। हम लोगों ने क्या किया, पहले इनडायरेक्ट को लिखा फिर डायरेक्ट को लिखा, क्योंकि इनडायरेक्ट जो है जिंदा वाला है उसको पहले लिखना होता है, उसको प्राथमिकता पहले देनी होती है। अच्छा, ये भी हम लोग कर सकते थे कि ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को भी पहले लिख सकते थे, ठीक है। जानते हो आजकल घूस का ज़माना चल रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे जी, डायरेक्ट ऑब्जेक्टवा को भी पहले हम लोग लिख लेंगे। आ इसको क्या करेंगे कि सौ रुपया का नोट एगो इसके पॉकेटवा में रख देंगे हिमवा के पहले, ठीक है ना। आ, तो सौ रुपये का नोट मतलब इसमें नोट थोड़े ना घुसेगा, इसमें जो है लिखने वाला ही ना कुछ रहेगा। तो यहाँ पे टू लगा देंगे। टू क्या हो गया, मान लो कि एगो घूस हो गया ये। तो जब हम लोग ऐसे लिखेंगे, ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले I gave a book, uh him को बाद में लिखेंगे, तो उस हिम के पहले हम लोग क्या करेंगे, टू लगा लेंगे। टू प्रेपोजिशन है। अब ये दोनों सेंटेंस सही हो गया, ठीक है। लेकिन टू लगाना पड़ेगा, टू नहीं लगाओगे तो गलती हो जाएगी, तुरंत झगड़ा कर लेगा, लगेगा उठा पटक कर कुर्सी उर्सी सब तोड़ देगा। आई सौ रुपये का नोट इसको दे दिए पॉकेटवा में ना, तो खुश हो गया, बोले जाए तो भैया भले हमको बाद में लिखे हो लेकिन सौ रुपये का नोट तो मिला ना जी, तो इसलिए खुश हो जाएगा। तो ऐसे भी हो सकता है, ठीक है ना। यानी ये sentence I gave a book to him भी रह सकता है। तो जब इस तरह से सेंटेंस रहेगा तो passive कैसे बनाएंगे, तो passive बनाने के लिए दोनों नियम का यूज कर सकते हैं। देखो कैसे, मैं समझा देता हूँ। पहले सेंटेंस को रिकॉग्नाइज करना है कि Tense कौन सा है। तो सब्जेक्ट है वर्ब टू है, यानी पास्ट इंडेफिनिट है। तो अब हम लोग यहाँ से उठाएंगे ना, पहले इनडायरेक्ट से बना लेते हैं। He was, इसका हो जाएगा given, he was given a book, he was given a book. उसके बाद क्या चीज़, बाई मी कर लेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ से भी हम चाहते तो बना लेते, अ बुक से भी बना लेते। देखो a book was given, a book was given. अब बच गया हिम, तो हिमवा को क्या करेंगे, सौ रुपये का नोट देंगे, a book was given to him, अब उसके बाद बाई मी, यानी ये दोनों बन गया, ठीक है। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से भी बना सकते हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से भी बना सकते हैं। अब एक सेंटेंस है, he told me a story, इसको भी बना लोगे दोनों तरह से। तो ये मी से भी पहले बना लेंगे, I was told a story, फिर क्या हो जाएगा जी, बाई हिम। अ स्टोरी से बनाएंगे, तो a story was told to me ना, टू मी बाय हिम बना लेंगे ना जी। इस तरह से भी हम लोग कर सकते हैं। अच्छा, ये जो मैंने लिखा हुआ है ये Past Tense मैंने लिखा हुआ है, ये प्रेजेंट में भी तो हो सकता है, किसी भी Tense में हो सकता है। चलो एक मैं दूसरे Tense में लिख के दिखा देता हूँ, इसको मैं मिटा लेता हूँ। अब लिखना होता तो वो पॉज करके लिख सकते थे इसको, ठीक है, आप पॉज करके लिख भी लोगे, ऐसा थोड़े ना है कि नहीं लिख सकते हो। अब तो अब एक सेंटेंस है, the principal has given me a prize. मैंने दूसरा Tense में देने के लिए जो है इस सेंटेंस को फिर दोबारा लिखा हुआ है। एक और एग्जांपल देखो, अब हैज आ गया, यानी ये प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। तो जिस Tense में रहेगा उस Tense का नियम लगाना है, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना। अब देखो गिवन मी है, ये भी दोनों ऑब्जेक्ट है, पहले मी वाला से बना लेते हैं इनडायरेक्ट से, तो ये क्या हो जाएगा, हैव हो जाएगा ना। और जानते ही हो कि परफेक्ट में बीन लगता है, तो I have been given, I have been given a prize by the principal, by the principal बन गया। अच्छा, अब इसको अगर अ प्राइज से बनाएंगे तो क्या बन जाएगा जी, अ प्राइज, अ प्राइज के साथ तो हैज ही लगेगा ना। A prize has been given to, और मी यहाँ पे पड़ा हुआ है तो मी को देना पड़ेगा टू, तो गिवन टू मी, उसके बाद क्या हो जाएगा जी, बाई the principal, ठीक है। इसको मैं ऐसे कर दे रहा हूँ तो ये बन जाएगा हमारा, यानी ये थर्टीन नंबर नियम है जिसमें कि हम इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट से रिलेटेड नियम को पढ़े, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे फोर्टीन नंबर नियम, फोर्टीन में क्या आता है उसे भी हम लोग देख लेते हैं। इसमें भी हम लोग पांच नियम पढ़ेंगे यानी फिफ्टीन तक इस वीडियो में, ठीक है। आइए देखते हैं फोर्टीन, ये रहा हमारा फोर्टीन नंबर रूल। देखते हैं फोर्टीन नंबर में जो है subject plus verb plus prep, prep यानी प्रेपोजिशन है, ये ध्यान रखेंगे, ये ऑब्जेक्ट है। अब है क्या इसमें कि इस वर्ब के साथ प्रेपोजिशन आ रहा है, ठीक है ना, वर्ब के साथ प्रेपोजिशन जुड़ा रहेगा। तो हम लोग जब passive बनाएंगे तो क्या करेंगे, देखो जी, जब किसी वर्ब के साथ प्रेपोजिशन आता है और हम उसे passive में चेंज करते हैं तो इसके लिए हमें कुछ करना नहीं है, हम बस नॉर्मल ये मान के चलेंगे कि प्रेपोजिशन है ही नहीं, ठीक है ना। और प्रेपोजिशन है ही नहीं, बस हम लोग ऐसी नॉर्मली जो है किसी एक्टिव सेंटेंस को passive में चेंज कर रहे हैं। और जब हम चेंज करेंगे तो हम ये मान के चल रहे हैं कि वो प्रेपोजिशन है ही नहीं, और थोड़ा सा करेंगे क्या कि हम लोग उसको चेंज कर लेंगे। चेंज करने के बाद जहाँ पे वो वर्ब के साथ में प्रेपोजिशन था वहीं पे वर्ब के साथ प्रेपोजिशन को भी लिख देंगे। देखो जैसे एक वाक्य पे मैं समझा रहा हूँ, समझ में आ जाएगा, इसलिए मैं रूल नहीं लिखा हूँ यहाँ पे। He looks after me, मतलब हमें करना क्या है कि हम इग्नोर कर लेंगे प्रेपोजिशन को, ठीक है ना, नॉर्मली बना लेंगे ही लुक्स आफ्टर मी, यानी मान के चलते हैं कि आफ्टर नहीं है, ये है, तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में passive में क्या होता है, subject plus am is are plus V three होता है, तो ये आ गया आई, फिर उसके बाद एम आ गया, अब वर्ब थ्री यानी लुक का लुक्ड हो जाएगा, क्योंकि हम मान के चल रहे थे कि प्रेपोजिशन है नहीं, मतलब उसको इग्नोर कर रहे थे। तो अब क्या करेंगे कि जहां पे प्रेपोजिशन था, जिसके साथ था उसी के साथ लिख देंगे, यानी सुने हो ना, ये साथ साथ चलता है, वर्ब के क्या करेगा, साथ साथ चलेगा, साथ निभाना साथिया, सुने हो ना, साथ निभाना साथिया, तो ये साथ निभाता है, छोड़ता नहीं है। तो I am looked after, और क्या हो जाएगा जी, अब ये है ना बाई हिम, हो गया, मतलब कुछ दिक्कत नहीं है, बस जहां पे प्रेपोजिशन था जिस के साथ में उसी के साथ में रख देना है, और वर्ब के साथ में था तो वर्ब के साथ में हमने लिख दिया, ठीक है। अब एक वाक्य में लिख रहा हूं दूसरे Tense में, a car ran over my cat, a car ran over my cat, तो रैन ओवर, अब Tense को पहचानेंगे, ये कौन सा Tense है जी, a car ran over, ran run ran, यानी ये दूसरा रूप है, Past है। तो माई कैट से स्टार्ट करेंगे, माई कैट वॉज, रैन का क्या होता है जी, रन रैन रन, तीसरा रूप, तो माई कैट वॉज रन, और ओवर का क्या होगा, ओवर होगा, क्योंकि रन के साथ है ओवर, तो रन के साथ ही ओवर रह जाएगा, यानी ये साथ निभाना साथिया वाला। तो my cat was run over, फिर क्या आ जाएगा जी, बाई अ कार ना, अ कार है तो अ कार कर लेंगे, ठीक है। तो हो गया my cat was run over by a car, यानी ये कार के द्वारा। तो यहाँ पे ये सेंटेंस बन गया। एक मैं दे दे रहा हूँ इसको, आ, हम लोग एक और दूसरा सेंटेंस बना लें फ्यूचर में, they will, यही वाला, look after you, they will look after you, यानी वे आपकी देखभाल करेंगे। फ्यूचर में आ गया, तो फ्यूचर में आ गया तो हम मैं बताया ही था कि Tense को रिकॉग्नाइज करना है और उसके अनुसार हम लोग नियम लगाएंगे। तो फ्यूचर में हो गया तो फ्यूचर वाला नियम लगेगा, you will, अब बी हो जाएगा ना, मॉडल वर्ब में बी लगता है, you will be looked हो जाएगा, लुक्ड, और आफ्टर है ना इसके साथ ही में, तो साथ ही में लिख देंगे बाय देम, यानी बाय देम चाहोगे तो कर भी सकते हो, नहीं तो नहीं भी करोगे तो चलेगा, क्योंकि ये वाला हम लोग नियम तीसरा नंबर में पढ़ लिए हैं कि कब बाय देम करते हैं। दे, we, people और इंडेफिनिट प्रोनाउन के बहुत सारे वर्ड थे जिसके साथ हम बाई नहीं भी लगाएंगे तो काम चल जाता है, ठीक है। तो ये हमारा फोर्टीन नंबर रूल है, इसको भी हम लोग वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लेना और इसे भी नोट कर लेना।
तो अभी अभी हमने 14 कंप्लीट कर लिया, 15 का मैंने यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है, लेकिन हम लोग 15 इस वीडियो में नहीं पढ़ेंगे। जैसा कि हमने जो है पिछले दो पार्ट जो वीडियो बना है हम लोगों का, हर पार्ट में जो है फाइव फाइव रूल पढ़े हैं, यानी पहले वाला में एक से लेकर पाँच तक, दूसरे वाला में सिक्स टू टेन तक, और ये तीसरा हमारा पार्ट था वीडियो का जिसमें कि इलेवन से स्टार्ट की और फोर्टीन तक पढ़े, और यहीं पे ये वीडियो स्टॉप होगा। इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग 15 से पढ़ना शुरू करेंगे। ऐसा इसलिए करेंगे क्योंकि 15 नंबर जो नियम है ना, ये कुछ अलग टाइप का नियम है। इसको पढ़ने के लिए हमें ज़रूरी होगा कि इम्पेरेटिव Sentence का नियम हमें पता होना चाहिए। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इम्पेरेटिव Sentence का लिंक भेजूंगा। सबसे पहले आप सब लोग जो है imperative Sentence अच्छे तरीके से देख लेना और समझ लेना कि imperative Sentence होता क्या है, और तब हम लोग imperative Sentence पर voice बनाना सीखेंगे, यानी active to passive, और कभी जरूरत पड़े तो passive से एक्टिव भी बनाएंगे, ठीक है ना। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और तब तक मैं चाहूँगा कि आप लोग imperative Sentence कंप्लीट कर लो ताकि जो है आगे आने वाला जो वीडियो है वो अच्छे से समझ में आए, ठीक है। तो इतना कंप्लीट करते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में fifteen number, exam, fifteen number rule के साथ, और वो Sentence जो है इम्परेटिव का होगा, ठीक है। मैं उसमें बताऊंगा कि Sentence कितने टाइप के होते हैं, मैं एक बार रिकॉग्नाइज करा दूंगा और फिर मैं उसके बाद इसके बारे में डिस्क्राइब करना स्टार्ट करूंगा, ठीक है। तो तब तक कंप्लीट करिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.